दोस्तों सबसे पहले तो थेंक्यू बेरी मॉच आप सभी ने मेरा इतना मनोबल बढ़ाया जिसकी वज़त से मैं वीडियो डाल पा रही हूँ तो अभी बालकनी लगबख सेट सी हो रही है तीरे तीरे और कुछ ओनलाइन समान आज मैंने मंगाए हैं जो मैं आपको दिखाऊंगी तीन चीजे मैंने मंगाई हैं तीनों ही चीजे बहुत कमाल की हैं जिससे गार्डन बहुत सुन्दर लगने लगता है तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों यह 3 चीज़े जो मैंने मंगाई है यह बहुत ही सोझ समझ की मंगाई है और गार्डन को बहुत ही सुन्दर यह बना देंगी तीनों चीजे सोलर लाइट वाली हैं तो अगर आपके हाँ धूप अच्छी आती है तो आप ये तीनों चीज ले सकते हैं बहुत ही बढ़िया है मैं काफी टाइम से फाउंटेन के बारे में आपसे मैंने बात भी कीती सोच लेती गार्डन में जरूर होना चाहिए बहुत अच्छा लगता है तो मैंने सोलर फाउंटेन मंगाया है जिसमें बिजली की कोई जरुवत नहीं है और बालकनी में अच्छी से चलता रहेगा यहाँ पर बालकनी में दूप बहुत अच्छी आती है इसलिए पूरा हम उसका यूज़ करेंगे और इसके लिए हमने यह सोलर फाउंटेन मंगाया है बहुत ही बढ़िया एटम है यह इसके साथ ही दो तीन चीज़े दी होंगी बस उनको जोड लेना है बहुत ही आसान है इसको जोड़ना और इसको बस पानी में रख देना है आप कोई भी टप ले सकते हैं टप में आप इसको रख दें या फिर मैंने जो मिट्टी का लिया था आपको भी पिछली वीडियो में दिखाया था मैं उसमें इसको लगाऊंगी काफी सुन्दर लगेगा इसके साथ ये इसके उपर वाले दिये हुए हैं अलग-अलग आप चाहें तो इनको निकाल सकते हैं आप चाहें तो इनको लगा सकते हैं तो ये आपकी मर्जी है तो बहुत ही आसान है एक मिनट में लिकल लगके तयार हो जाता है और पीछे की तरफ इसमें तीन ये दिये हुए है एक तो पंप लगा हुआ है और ये ताकि चुपक जाए नीचे लेकिन कोई जरूरी नहीं अगर नहीं भी चुपकता है तो भी अराम से चलता रहता है तो अभी मैं इसको लगा रही हूँ देखिए वो जो मैं लेकर आई थी वो मैंने रख दिया है इसमें पानी भर दिया है उपर और अब हम इसमें रख देंगे इसको तो सोलर लाइट वाले आईटम बहुत अच्छे लगते हैं और बहुत ही बढ़िया रहते हैं काफी टाइम तक चलते रहते हैं मैंने पहले भी कई आईटम यूज किया है देखें इसको इसमें मैं रख दोंगी और जैसे इस पर लाइट पड़ेगी मैं एकदम से चौक गई एकदम से चलना स्टार्ट हो गया क्योंकि मुझे लगा था थोड़ा पहुत चार्ज होगा उसके बाद चलेगा लेकिन जैसे इस पर धूप पढ़ती है ये तुरंती च चलना स्टार्ट कर देता है अभी धूप बहुत हलकी है सुबह का टाइम है तो हलका हलका चल रहा है थोड़ी दिर बाद ये बहुत तेज चलने लगा अभी मैं आपको थोड़ी दिर बाद दिखाती हूं देखिए इसकी काफी उचाई इसकी बढ़ गई है तो जैसे इसे अभी तेज होता जाता है और इसको आप इस तरह से निकालके भी चला सकते हैं आवाज बहुत अच्छी आती है इसको निकालके 근데 पर आप चाहें अगर आपको उचा चाहिए तो आप इसको Wi Koira पानी जाता है बहुत सुन्दर लगताए गार्डन में समझझलिजे चार चान लग जाएंगे इसको लगाने से मुझे बहुत ही पसंद आया सुबह को जब नोए सुबह की धूप निकलती है तो हलका हलका चलता है और फिर जैसे ही नौदस बज़ते हैं अपने आपी तेज चलना स्टार्ट हो जाता है और तीन बज़े तक बहुत तेज चलता रहता है ती चल जाती है इसमें इस तरह से आप किसी भी गंबले में इनको गाड़ सकते हैं चार लाइट एक साथ ये आई है ये बहुत ही बड़ी अलगी है मुझे और इनमें अलग-अलग कलर्स की लाइट चलती है तो आप किसी भी गंबले में इस तरह से इनको लगा सकते हैं उपर स सबसे बढ़िया बात है इन लाइट्स की कि कलर चेंज करती है तो काफी सुन्दर लगती है और इनकी लाइट्स भी अलग ही उसमें पढ़ती है लाइन लाइन सी आपको दिखाई दे रही होगी तो बहुत ही सुन्दर है यह तीसरी चीज है वो है एक टांगने वाली जो लाइट होती है जिसमें छोट-छोटे बलब लगे होते हैं तो इसकी भी देखे यह इस तरह से प्लेट है सोलर प्लेट इसको इस तरह से आप किसी भ बहुत ही हलके से जलते हैं लेकिन रात को जब ही जलते हैं बहुत सुन्दर लगते हैं तो लाइट भी मुझे काफी पसंद आई है तो इसको लगाने से इन तीनों चीजों को लगाने से बालकनी बहुत सुन्दर लगने लगी है मुझे इस सारी चीजे बहुत अच्छी लगत तो बहुत ही सुन्दर हमारा गार्डन बन जाता है देखिए रात को इस तरह से चलती है तो बहुत तेज नहीं, बहुत हलकी भी नहीं, काफी सुन्दर इनकी लाइट है दोस्तों ये तीनों चीज़े आपको कैसी लगी जरूर बताईए और आप अगर इनके रेट बता करना चाहते हैं तो आप जाकर देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्कप्सन बॉक्स में डाल दूँगी, अभी मुझे किलियर इनके रेट याद नहीं है लगबग 8-10 दिन हो गए इनको मंगाए हुए, तो आप चेक कर लीजे, तीनों ही चीज़े मुझे बहुत अच्छी लगी हैं, आपको कैसी लगी, कमेंट्स करके चरूर बताएं बालकनी अभी दीरे दीरे और सुन्दर में बनाने की कोजिस करूँगी, और मेरे साथ साथ आप भी अपने गार्डन में कुछ ना कुछ करते रहे हैं, मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई, थेंक्यू वेरी मच्च, जैस्याराम झाल